अस्सलाम वालेकुम dear learners, potential entrepreneurs and entrepreneurs in action, welcome in the video. आज का जो हमारा पैनल डिस्कशन है वो बहुत ही ज़्यादा अहम है, क्योंकि हम बहुत दफ़ा बात करते हैं कि जो फाइनेंस है it's a lifeline for a business. अच्छा, हमने आपसे मल्टीपल वीडियोस में ये बात शेयर की थी कि जब भी एक बिजनेस, चाहे उस उस वेंचर ने शुरू होना है या उस वो शुरू हो चुका है और उसने ग्रो करना है, उसको जब फाइनेंसिस की ज़रूरत पड़ती है तो वो मल्टीपल सोर्सेज से फाइनेंस के लिए अप्लाई करता है, जिसमें सबसे पहले उसकी अपनी पर्सनल सेविंग भी हो सकती है, उसकी फ्रेंड्स और फैमिली जो है वो फाइनेंस कर देते हैं, फिर उसके बाद कुछ इन्वेस्टर्स, जिसमें हमने पहली वीडियो में अपने बात की थी एंजल और वेंचर कैपिटलिस्ट की, कि एंजल इन्वेस्टर्स होते हैं, वेंचर कैपिटलिस्ट होते हैं, और एक आपके पास ऑप्शन होती है कि आप किसी कमर्शियल बैंक की तरफ रुजू करते हैं और उनके पास जाते हैं लोन लेने के लिए। अच्छा, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, हम ये बहुत ज़्यादा सुनते हैं कि जो यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं या जो ग्रोइंग फर्म्स हैं वो इस बात की बहुत शिकायत करती हैं कि जो बैंक्स हैं वो डिस्करेज करते हैं यंग एंटरप्रेन्योर्स को जब वो उनके पास अपनी बिज़नेस की जो लोन एप्लीकेशंस हैं वो लेके जाते हैं, और उनका जो इवैल्यूएशन क्राइटेरिया वो बहुत टफ होता है और डिस्करेजिंग होता है। सो, ये वाला जो हमारा पैनल डिस्कशन है ये बहुत अहम है, because हम investor specially the commercial bank उनका पर्सपेक्टिव जानेंगे कि क्या वाकई में डिस्करेजिंग है या नहीं है, या ऑन the other hand आपसे कुछ मिस कैलकुलेशंस हो जाती हैं जिसकी वजह से बैंक जो है वो आपको बाज़ औक़ात लोन नहीं दे पाता। इस डिस्कशन के लिए अपने स्टूडियो में आज हमने बुलवाया है अनवारुल हक साहब को। अनवारुल हक साहब जो हैं basically for the last thirty seven year he has served in the banking industry, specially lending के अंदर इनका बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है। For the last ten years he is you know in the field of teaching and training. So आज हम इनसे पूछेंगे कि ये जो एक हमारी जनरल परसेप्शन है कमर्शियल बैंक्स को लेके कि वो एंटरप्रेन्योर्स को लोन देने में uh, थोड़े से डिस्करेजिंग हैं और लोन बहुत मुश्किल से देते हैं, इसमें कितनी सच्चाई है। सो सर, पहले तो welcome in the studio.
Thank you.
और मुझे ज्वाइन किया है रिजवान सलीम साहब ने। एज़ you know कि हम दोनों इसको को होस्ट भी कर रहे हैं और रिजवान साहब से भी उनकी एक्सपर्ट ओपिनियन गाहे बगाहे लेते रहेंगे। सो uh, अनवार साहब, कमिंग बैक टू you, हमारा पहला सवाल यंग एंटरप्रेन्योर्स जो अक्सर करते हैं, इस परसेप्शन में कितनी सच्चाई है कि जो बैंक्स हैं, कमर्शियल बैंक्स जो हैं, वो छोटे कारोबारी हजरात को लोन देने में बड़े मुश्किलात पैदा करते हैं, डिस्करेजिंग होते हैं, या फिर आप यूँ समझ लें कि बहुत कम रेशो ऐसी है कि बैंक्स जो है वो यंग एंटरप्रेन्योर्स को loan they as compare to the firms जो कि ग्रोइंग फर्म्स हैं।
जी हाँ, इसमें आप अगर हिस्ट्री को देखें ना तो पाकिस्तान बनने के बाद जो पहले तीन चार डेकेड्स थे ये हमारे अपना मुल्क में इंडस्ट्रियलाइजेशन का फेज़ था। तो इसमें जो कमर्शियल बैंक्स थे इन्होंने जो क्रेडिट एक्सटेंड किया वो बिग इंडस्ट्री को किया और कारपोरेट कस्टमर्स को किया। यंग एंटरप्रेन्योर्स और जो ग्रोइंग छोटे बिजनेसेस हैं, इनको स्टेट बैंक उस वक्त भी नहीं भूला और स्टेट बैंक ने ए, तमाम बैंकों को मैंडेटरी टारगेट्स उस वक्त भी स्मॉल लोन्स के दिए। लेकिन चूंकि बैंकों का मेन फोकस इंडस्ट्री को डेवलप करना था और उसमें इंस्ट्रूमेंटल बनना था, तो इसलिए कमर्शियल बैंक्स जो थे उन्होंने, ये बात ठीक है कि पहले तीन चार डेकेड्स में तवज्जो नहीं दी। लेकिन इसके बाद नाइन्टीज़ में जब फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स आई तो उसमें गो स्टे अपना जो प्रायोरिटी सेक्टर फाइनेंसिंग थी इस इसको ख़त्म कर दिया गया और स्टेट बैंक ने कहा कि ये बैंक्स जो हैं ये चूँकि प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये अपनी मर्ज़ी से लोन दें और अपनी मर्ज़ी से ये टारगेट करें मार्केट को। लेकिन फिर ये हुआ कि नाइन्टीज़ में ही जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स थे उनको गवर्नमेंट ने एडवाइज़ नहीं किया बल्कि इंस्ट्रक्ट किया कि वो जो छोटे बिजनेसेस हैं उनको prime minister self employment schemes के थ्रू वो लोनिंग करें। तो आप सब जानते हैं कि कमर्शियल बैंक्स ने बड़ी साइजेबल फाइनेंसिंग की इस सेक्टर को। लेकिन हुआ ये कि चूँकि ये जो सेगमेंट है बिज़नेस का, इसमें इनहेरेंट रिस्क बहुत ज़्यादा हैं। उससे ये हुआ कि जो कमर्शियल बैंक्स थे उनका 20 अरब रुपया तकरीबन डूब गया और वो उनको राइट ऑफ करना पड़ा, जिससे ये हुआ कि फाइनेंशियल सेक्टर को एक बहुत बड़ा ब्लो लगा। और आपको पता है कि नाइन्टीज़ के लास्ट में स्टेट बैंक ने दो लीडिंग बैंक्स को रेस्क्यू किया, उनको बचाया। लेकिन इसके बावजूद जब 2003 में ये महसूस किया गया कि ये जो स्मॉल बिजनेसेस हैं और ये जो छोटे बिजनेस सेगमेंट्स हैं, अगर इनको फाइनेंशियल सपोर्ट ना दी गई तो ना हमारी एक्सपोर्ट बढ़ेगी, ना एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो जनरेट होंगी। तो इस पर यानी इस व्यू को ज़हन में रखते हुए स्टेट बैंक ने 2003 में प्रूडेंशियल रेगुलेशंस जो थे उनको स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए अलहदा इंट्रोड्यूस किए। वो एक एफर्ट थी स्टेट बैंक की तरफ से ताकि बैंक का बैंक की जो फाइनेंशियल सपोर्ट है इस सेगमेंट को, वो एक तो उसकी टर्म्स आसान हो और दूसरी ये अपना उसमें ये किया गया कि उसको कास्ट भी कम पड़े इसकी क्रेडिट की, इस लोन की कास्ट भी जो छोटा सरमायादार है या यंग एंटरप्रेन्योर है उसको कम पड़े। तो इस पर यह था कि कमर्शियल बैंक्स को एक तरफ तो स्टेट बैंक ने प्रूडेंशियल रेगुलेशंस इंट्रोड्यूस किए, फिर डिस्पाइट के फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स में ये कहा गया कि बैंक्स जो हैं ये इनको मैंडेटरी टारगेट नहीं देंगे, तो स्टेट बैंक ने इस सेगमेंट की इम्पोर्टेंस को देखते हुए मैं बैंकों को मैंडेटरी टारगेट दिए, बैंकों को ये कहा कि वो प्रोग्राम बेस्ड लेंडिंग करें और इस तरह एक तो टर्म्स अपनी आसान करें उनके लिए और दूसरा ये कहा गया कि आप इसकी कास्ट भी कम करें। तो कमर्शियल बैंक्स ने तकरीबन हर बैंक ने स्मॉल बिजनेस फाइनेंस के नाम पे 2003-4 से फाइनेंशियल सपोर्ट इनको दी। जैसे मैंने आपको कहा कि जो कमर्शियल बैंक्स थे उन्होंने नाइन्टीज़ में उनका ट्वेंटी बिलियन रुपीज़ डूबा, तो वो इनहेरेंट रिस्क हैं इनमें। तो वो मैं आपको रिस्क बताता हूँ कि वो इस सेगमेंट की फाइनेंसिंग में कमर्शियल बैंक्स को क्या रिस्क है। सबसे पहला रिस्क ये है कि इनको जब हम फाइनेंस करते हैं तो ये उन फंड्स को डाइवर्ट कर देते हैं किसी और बिजनेस की तरफ। जैसे मिसाल के तौर पे एक एंटरप्रेन्योर है, अगर उसने कहा कि मैंने एक काम करना है तो बैंक ने उसको उसके लिए पैसे दिए, तो उसने करना ये है कि उसके अगर पेरेंट्स जो हैं वो अगर एग्रीकल्चर का काम करते हैं, कोई ठेका लेते हैं एग्रीकल्चर का, तो वो पैसे उनको दे देता है और ख़ुद अब सीन से गायब हो जाता है। तो एक तो ये इसमें रिस्क है। दूसरा रिस्क बैंक्स को ये है कि ये उसको मिस यूटिलाइज़ करते हैं। कई दफ़ा हमने यंग एंटरप्रेन्योर्स को बैंकों ने लोन दिए तो उन्होंने उसको अपनी हायर एजुकेशन की फंडिंग के लिए इस्तेमाल किया और वो अपना जो बिज़नेस था उसको बंद करके वो बाहर चले गए। और तीसरा जो बड़ा इम्पोर्टेंट जो रिस्क है वो मैं आपको एक मिसाल दे के बताता हूँ। एक मैं मिसाल देता हूँ, एक आदमी है, उसने सौ रुपये से काम शुरू करना है अपना, वो सौ रुपये से वो चीज़ें परचेज़ करता है, हंड्रेड रुपीज़ से। वो परचेज़ करने के बाद उनको पंद्रह दिन में बेचता है और वो फिर हंड्रेड रुपीज़ से वो कमोडिटीज़ या जो भी चीज़ें वो परचेज़, वो फिर दोबारा वो अपनी परचेजिंग करता है।
अब अगर एक उसको कस्टमर कहता है कि आप मुझे बीस रुपए की चीज़ दे दें, मैं आपको तीस दिन के बाद उसको अदा करूँगा, तो वो ना बिज़नेस, छोटा बिजनेसमैन है, वो अगर ये गरीब, वो ज़हन में ये समझता है कि ये अगर मैं इसको बीस रुपये में का की चीज़ें दे दूँगा तो ये मेरा परमानेंट कस्टमर बन जाएगा, तो वो फिर करता ये है कि वो उसको दे देता है। अब वो जब पंद्रह दिन गुजरते हैं तो अब उसके पास एटी रुपीज़ रह गए। अब वो एटी रुपीज़ लेके जब जाएगा तो वो उसको चीज़ें तो पूरी नहीं मिलेंगी, तो उसके पास एक क्रेडिट लाइन भी सौ रुपये की है बैंक की तरफ से, तो वो क्या करता है, बीस रुपये वहाँ से लेता है और वो सौ रुपये की चीज़ें फिर ले आता है। इसके बाद उसको एक और कस्टमर मिलता है, वो कहता है कि मुझे तीस रुपये की चीज़ें दे दो तो मैं भी तुम्हें तीस दिन के बाद अदा करूँगा। तो अब उसकी इक्विटी में से पचास रुपये निकल गए, वो पचास रुपये उसने बैंक से लिए। अब वो जो पचास रुपये उसने बैंक से लिए, उसको कास्ट भी उसकी पड़ रही है। दूसरे लफ्ज़ों में जो वो रिसीवेबल क्रिएट कर रहा है वो बैंक की लाइबिलिटी से कर रहा है।
सही।
एक स्टेज आती है जब वो तकरीबन अपनी पूरी इक्विटी जो होती है वो रिसीवेबल की शेप में बिल्ड कर लेता है और उसके पास कोई इक्विटी नहीं रहती और वो सोनली बैंक के पैसों से वो काम करता है जो उसको कास्ट उसकी पड़ती है। फिर एक स्टेज आती है कि वो अपना ना बैंक को देखता है ना अपने बिजनेस को देखता है, वो अपने वो रिसीवेबल्स की रिकवरी के पीछे लग जाता है। इस तरह उसका बिजनेस ख़राब हो जाता है। ये जो इससे हमें एक चीज़ का अंदाज़ा ये हुआ कि वो छोटा बिजनेसमैन वो एम्बिशियस होता है कि मैं अपनी सेल बढ़ाऊं। वो जब इस एम्बिशन में वो अपना अपनी इक्विटी भी खोता है और वो बैंक के पैसे भी वो ज़ाया कर देता है। तो ये तीसरा बड़ा रिस्क है जो कि एक छोटा एंटरप्रेन्योर जो है वो उसके बिजनेस सेगमेंट में ये इनहेरेंट है। तो ये असल में दो तीन चीज़ें हैं जिसकी वजह से बैंक्स जो हैं, कमर्शियल बैंक्स जो हैं वो हेजिटेंट हैं वो इनको लोन देने पे। लेकिन इनके इनकी जो इम्पोर्टेंस है उसको ना स्टेट बैंक भूलता है ना कमर्शियल बैंक्स इसको निगलेक्ट करते हैं। तो 2003 के बाद मैं काफ़ी जो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस थे उनको काफ़ी लोनिंग की गई, और लेकिन 2008 से लेकर 2013 तक ये जो मैंने आपको बताया है कि जब इन्फ्लेशन होता है तो उसको और ज़्यादा मसाइल पड़ते हैं, क्योंकि क्योंकि अगर तो इन्फ्लेशन होता है थोड़ा सा तो उसका बिजनेस प्रॉफिटेबल बनता है, लेकिन जब
कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ जाती है।
गैल्पिंग इन्फ्लेशन होता है, जिस तरह हमारे मुल्क में होता है, एकदम चीज़ों की कीमतें ज़्यादा डबल डिजिट में बढ़ती हैं, तो फिर ये होता है कि एक तरफ तो उसकी मटेरियल की कास्ट बढ़ जाती है, लेबर की कास्ट बढ़ती है, ओवरहेड्स उसके बढ़ते हैं, दूसरी तरफ उसको जो फाइनेंस मिलता है उसका रेट भी बहुत ज़्यादा होता है, तो वो उसको सस्टेन नहीं कर पाता।
बिल्कुल।
तो इसीलिए आप स्टेट बैंक की एक रिपोर्ट देखें जो कि स्टेट बैंक ने 2017 में पब्लिश की, और उसमें स्टेट बैंक ने बताया कि क्या रीज़न है कि 2008 से लेकर 2013 तक जबकि इस मुल्क में इंटरेस्ट रेट्स या पॉलिसी रेट या जो स्टेट बैंक का बैंक रेट है वो ज़्यादा था, तो उस वक़्त ना सिर्फ जो एसएमई की लोनिंग है वो कम हुई, लोगों ने लोन लेना क्योंकि एक्सपेंसिव था, लोगों ने जो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस थे उन्होंने लोन भी लेना कम किया, लेकिन बैंकों के बैड डेट्स भी बढ़े। तो वो तकरीबन 400 बिलियन के करीब जो 2008 के लेवल की फाइनेंसिंग थी वो 249 बिलियन पे आ गई। इसके बाद फिर चूँकि रेट कम होने शुरू हुए 2000 2013 के बाद, तो फिर एस एम ईज़ को बैंकों ने लोन देना शुरू किया। और फिर स्टेट बैंक ने एक और काम किया कि स्मॉल जो एंटरप्रेन्योर्स थे उनके लिए प्रूडेंशियल रेगुलेशंस मीडियम से अलग कर दी, और उसमें उन्होंने स्टेट बैंक ने बैंकों को कहा कि आप 25 मिलियन तक इनको लोन दें अगर ये लेना चाहें, और 15 मिलियन तक आप इनको फाइनेंशियल्स लिए बगैर लोन दें। तो फिर बैंक्स ने उन्हीं स्कीम्स के तहत दोबारा लोन देने शुरू किए। तो ये बात आपकी किसी हद तक ठीक नहीं है कि कमर्शियल बैंक्स जो हैं वो लोन नहीं देना चाहते, बल्कि ये बात है कि इनके अंदर जो इनहेरेंट रिस्क्स हैं वो उनकी वजह से इनको लोन दे, दे अपना जब हम देते हैं और जब इन्फ्लेशन बढ़ता है तो वो उनको कॉस्टली पड़ता है और उसकी वजह से फिर ये लोन ख़राब होते।
सही।
अच्छा नवाज साहब, मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपने इतनी बड़ी, आपने बहुत खूबसूरत गुफ्तगू की, बड़ी लंबी आपने उसमें पर्सपेक्टिव लिया, उससे ये एक चीज़ तो आपने कैटेगोरिकली ये कहा कि जो बैंक्स हैं वो उनका रवैया डिस्करेजिंग नहीं है, लेकिन वो हेजिटेंट ज़रूर हैं, उसकी आपने एक एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दी।
बिल्कुल।
अच्छा, आपकी सारी बात से जो एक ट्रेंड सामने आया वो ये है कि जो हमारे कमर्शियल बैंक्स हैं उनका जो रुझान है एसएमईज़ की तरफ या स्मॉल बिजनेस की तरफ, वो उनका अपना इनिशिएटिव नहीं है, बल्कि वो स्टेट बैंक की, सेंट्रल बैंक की डायरेक्शन पे वो ऐसा करते हैं।
जी।
मेरा एक सवाल सिर्फ ये है, और आप सही कह रहे हैं कि एक चीज़ जो सप्लाई साइड पुश की वजह से आपको करनी पड़ती है, जिसमें आपको डिमांड साइड अट्रैक्टिवनेस नज़र नहीं आती है, तो जितनी बेदिली से आप वो काम करेंगे वो बिल्कुल ज़ाहिर है, उसको दो राय तो नहीं हो सकती हैं। तो मुझे ये बताइए कि आपका एक बहुत लंबा, जिस तरह नौरीन साहिबा ने ये हमें बताया कि सैंतीस साल आपने कमर्शियल बैंकिंग में गुजारे और पिछले दस साल से आप पढ़ने पढ़ाने के से शुगल के साथ वाबस्ता हैं। ये बताइए कि आपकी ज़ाती राय में, ठीक है, क्या जो स्मॉल स्केल सेक्टर है, क्या ये कमर्शियल बैंक्स के लिए अट्रैक्टिव मार्केट नहीं है?
नहीं, ये ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि ज़ाहिर है कि कमर्शियल बैंक्स जो हैं इनके पास फंड्स जो हैं वो लोगों के हैं, ठीक है ना। हर जो एसेट है उसके पीछे एक लाइबिलिटी है और कोई बैंक ये नहीं चाहता कि उसके एसेट ख़राब हो।
हम्म।
जब रेट बढ़ता है तो लामहाला जो स्टेट बैंक की जो जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ हैं उनके रेट भी बढ़ जाते हैं। तो कमर्शियल बैंक्स जो हैं बेसिकली तो वो प्रॉफिटेबल अदारे हैं और उन्होंने उन लोगों को उन लोगों को प्रॉफिट देना भी है जिन लोगों के डिपॉजिट हैं वहाँ पे। और स्टेट बैंक का खाली डिमांड डिपॉजिट ही नहीं है, सारा टाइम डिपॉजिट भी है, जिसमें स्टेट बैंक ने जिसमें कमर्शियल बैंकों के पाँच पाँच साल के डिपॉजिट भी हैं और वो उनमें रेट ऑफ इंटरेस्ट भी ज़्यादा है, बारह परसेंट तेरह परसेंट। अगर वो वो बैंक तो चाहता है कि वो लोन दे और वो ज़ाहिर है उसको स्प्रेड मिलता है मैं एक डिपॉजिट पे मार्क डिपॉजिट पे प्रॉफिट देने पे और मार्कअप की वसूली पे, बैंक तो चाहता है। लेकिन जो मैंने आपको एक बात बताई है कि जो रिस्क्स हैं स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेज़ में, वो चूँकि उनमें इनहेरेंट रिस्क है वो कर नहीं सकते हैं। क्योंकि मैं ख़ुद भी चूँकि लेंडिंग में रहा हूँ तो मैंने यही देखा है कि 99% केसेस में जो ग्रो कर रहे हैं एंटरप्रेन्योर्स, उनके उनका जब मैं रिसीवेबल रजिस्टर देखता हूँ तो वो उनमें बहुत बैड डेट्स होते हैं।
हम्म।
तो इसलिए ए, मेरा तो ये व्यू है कि ए, जो हमारा छोटा एंटरप्रेन्योर है, छोटा जो बिजनेसमैन है, वो इतना ज़्यादा एम्बिशियस ना हो। कोई बात नहीं, अगर वो उसकी सेल नहीं बढ़ रही तो वो कम से कम वो अपनी कैश सेल करे, क्रेडिट सेल कम करे और बड़ी सिलेक्टिव करे। नंबर एक, वो एम्बिशियस ना हो कि मेरी सेल बढ़ेगी तो मेरा प्रॉफिट बढ़ेगा, ये उसका माइंड सेट है। ये अगर वो ये चीज़ ना ज़हन में रखे तो मेरा ख्याल ये है कि उसको वो उसका ना लोन ख़राब होगा। क्योंकि जब भी कोई क्रेडिट प्रपोजल आती है बैंक के पास, ज़ाहिर है उसके उसके साथ बारवर जो है या कस्टमर जो है वो उसके साथ है और उसकी जो अनविलिंगनेस है या वो फैक्टर्स जो उसके बिज़नेस को इम्पैक्ट कर रहे हैं, बैंक ने उनको देखे बगैर उसको लोन तो नहीं देना।
हम्म
बिल्कुल। और सर आ, मेरे ख़्याल से ये आपने बहुत अच्छे से बताया कि बैंक हेजिटेंट किन वजूहात की बिना पर है, यानी कि ये जनरल परसेप्शन जो है अगर ये डेवलप है या एंटरप्रेन्योर्स में तो उसके पीछे एक पूरी हिस्ट्री है, एक बैकग्राउंड है।
जी हाँ। जी जी।
और शायद इसलिए रिजवान आ, हमारे पास जो कमर्शियल बैंक्स के साथ साथ अब माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस एक अलग पूरी मार्केट डेवलप हो गई है, विच स्पेसिफिकली को बहुत फोकस्ड हैं कि वो ग्रोइंग और यंग एंटरप्रेन्योर्स को लोन दें और उसकी कॉस्ट बहुत कम हो और वो लोन भी बहुत कम देते हैं और उनका मकसद ही सिर्फ जो है ना वो एक छोटे जो कारोबार हैं उनको ग्रो करना है।
जी हाँ।
सो इसलिए ये भी अभी एक पूरी मार्केट एम एफ आईज़ की जो है वो डेवलप हुई है पाकिस्तान में पिछले चंद एक अरसे के अंदर।
हम्म
जी हाँ, माइक्रो फाइनेंस बैंक्स जो हैं ये माइक्रो फाइनेंस लोन्स देने के लिए बनाए गए हैं। ये उन लोगों को लोन देने के लिए बनाए गए हैं जिनके पास कोलैटरल नहीं है।
बिल्कुल।
बुनियादी तौर पे जो कोलैटरल है ये तकरीबन हर लोन में रिक्वायर्ड है।
बिल्कुल।
आप ये हमारा जो प्रायोरिटी सेक्टर है वो एग्रीकल्चर है। अब एग्रीकल्चर में अगर आपने पचास हज़ार का लोन भी लेना है तो अगर आपके पास लैंड नहीं है तो आपको लोन नहीं मिल सकता। ये अपना इसीलिए किया गया है कि ताकि लोन सिक्योर्ड हो, क्योंकि पहले गारंटीज़ पे लोन होते थे तो वो सारे राइट ऑफ करने पड़ते थे। तो इसलिए जो माइक्रो फाइनेंस बैंक्स हैं ये छोटे लोन दे रहे हैं। एक लाख पचास हज़ार रुपये की लिमिट है इनकी कि ये पर इंडिविजुअल एक लाख पचास हज़ार रुपये लोन देंगे। और अगर कोई माइक्रो एंटरप्राइज है जो कि कोई आदमी जो है वो सेल्फ एम्प्लॉयड है और साथ अगर वो दस लोगों तक अगर उनको वो जॉब देता है तो वो एक माइक्रो एंटरप्राइज बन जाता है। उसके लिए पाँच लाख तक का लोन है, लेकिन वो लोन भी सिक्योर्ड है, सिक्योरिटी के बगैर नहीं है।
बिल्कुल, यानी कि हाँ कि कोलेट्रल्स होंगे तो फिर उसके बाद।
जी जी हाँ
अच्छा सर, रिजवान ने एक पूरी एक सीरीज़ रिकॉर्ड कराई छोटी सी बिज़नेस प्लान की, जिसमें हमने बड़ा फोकस किया कि जब आप एक बिज़नेस प्लान लिखते हैं तो उसके अंदर आपने अपनी जो फाइनेंशियल सेक्शन है जिसमें आपने अपनी कॉस्ट, अपना ब्रेक इवन पॉइंट कब तक अचीव करेंगे, कौन कौन से आपकी कॉस्ट कैसे कैसे इनकर होगी और ख़ास तौर पर आप क्या फोरकास्ट कर रहे हैं कि आपको कब तक आपका ब्रेक इवन होगा और कब तक आपका प्रॉफिट होगा, और यही सारी जो अपने फाइनेंशियल अपना सेक्शन है यही पिच करना होता है किसी इन्वेस्टर के सामने। तो हमारा एक बहुत अहम सवाल ये है, because आपका लेंडिंग का सारा एक्सपीरियंस है, जब आपके सामने कोई एप्लीकेशन आती है लोन की तो क्या अहम वो पॉइंट्स हैं जिनको आपने सामने रखा होता है for the evaluation of a business plan specially related to his its finances?
जी हाँ। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि।
जो भी प्रपोजल होती है उसमें क्रेडिट रिस्क इन्वॉल्व होता है। जो जब क्रेडिट रिस्क होता है तो बैंक को उस रिस्क को असरटेन करना होता है। उसके लिए एक इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस है। उस इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस के दो हिस्से हैं, एक क्वालिटेटिव है और एक क्वांटिटेटिव है। क्वालिटेटिव एनालिसिस जो है उसमें हमारे चार स्टेप हैं। पहला स्टेप ये है कि हम जो बैंकर्स हैं उन्होंने कस्टमर के बिजनेस की प्लेस को विज़िट करना है।
विजिट एक एसेंशियल पार्ट है इवैल्यूएशन का।
ये ये सबसे पहला पार्ट है कि उसको विज़िट करना है। उसमें हमने ये जाके यानी बैंकर्स ने जो लेंडर्स हैं उन्होंने देखना है कि आया ये जो कस्टमर है इसका बिजनेस किस जगह पे लोकेटेड है, क्या उसकी एक्सेस है। दूसरी बात यह है कि वहाँ पे यूटिलिटीज़ अवेलेबल हैं। और तीसरी बात जो देखनी है, ज़रूरी है, वो ये है अगर तो वो ट्रेडर है तो वो रेंटल जगह पे है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर वो मैन्युफैक्चरर है और उसने मशीनरी इंस्टॉल की हुई है और अगर वो रेंटल जगह है तो उसमें फिर रिस्क बहुत है कि कल कलां को अगर जो जो लैंडलॉर्ड है अगर वो उसको कहे कि ये मेरी जगह खाली कर दो तो वो उसके लिए फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है उसको मशीनरी को रीलोकेट करना। तो जहाँ पे अगर वो रेंटल जगह होगी तो वो वहाँ पे वो फिर रिस्क ज़्यादा होगा। फिर हमने वहाँ पे ये भी देखना है कि अगर वो मैन्युफैक्चरर है तो वो मशीनरी किस तरह की लगी हुई है, आया वो नई है या पुरानी है। फिर हमने उसके स्टॉक्स भी देखने हैं। तो ये बुनियादी चीज़ें हैं। अगर उसके पास फाइनेंशियल्स नहीं है या वो बहुत छोटा बिजनेसमैन है, वो सोफिस्टिकेटेड फाइनेंशियल्स नहीं बना सकता, तो फिर हमने उसकी वहाँ पे स्टॉक रिपोर्ट से हमने उसके स्टॉक की पोजीशन देखनी है और उसका रिसीवेबल रजिस्टर भी देखना है हमने। तो ये हमारी जो पहली विज़िट है, ये जो बेसिक विज़िट है, वो जो स्टेप है वो ये विज़िट है। इसके बाद दूसरा हमने उसका एंटिटी एनालिसिस करना। अमूमन जो छोटे बिजनेसेस होते हैं वो या तो प्रोप्राइटर होते हैं या पार्टनर्स होते हैं। तो प्रोप्राइटर में सबसे जो मेन रिस्क है वो है लैक ऑफ कंटिन्यूटी। अगर वो प्रोप्राइटर आज वो काम कर रहा है, कल को अगर वो नहीं होगा तो उसका काम कौन संभालेगा। बाज़ औक़ात ये होता है कि उसका कोई मेल सक्सेसर नहीं होता तो वो बिज़नेस कंटिन्यू नहीं कर सकता। बाज़ औक़ात ये होता है कि उसका मेल सक्सेसर तो होता है लेकिन वो इस पोजीशन में नहीं होता कि वो इसके उसके काम को संभाले।
वो अगर वो एजुकेशन ले रहा है, अगर उसका बेटा कोई इस तरह, तो ये लैक ऑफ कंटिन्यूटी जो है ये एक बहुत बड़ा रिस्क है हम हमारे लिए। तो और दूसरी बात ये है कि जो प्रोप्राइटर होता है उसके पास लिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं, उसको जो फैक्टर्स होते हैं वो बहुत इम्पैक्ट करते हैं। मिसाल के तौर पे अगर उसने एग्ज़िट करनी है तो उसके पास रिसोर्सेज ही नहीं है। तो इसलिए हम जो प्रोप्राइटर है उसको साइजेबल फाइनेंसिंग नहीं करते, जो लेंडर्स हैं वो नहीं करते उसको साइजेबल फाइनेंसिंग, उसको उतनी फाइनेंसिंग देते हैं कि अगर कल को अगर वो लाइफ अगर वो लोन अमाउंट जो है परफॉर्म ना करे तो बैंक को इतना इकोनॉमिक लॉस ना हो। तो ये तो प्रोप्राइटर के लिए। पार्टनर जो जो पार्टनरशिप है ये भी हमारे जो छोटे बिजनेसेस हैं वो जो सेगमेंट है एंटरप्रेन्योर्स का और स्मॉल और ग्रोइंग बिजनेसेस का, उसमें पार्टनर्स भी की भी एंटिटी मौजूद है। तो पार्टनर्स जो हैं उनमें भी हम जब उसकी पार्टनरशिप डीड देखते हैं तो उसमें बाज़ औक़ात ये लिखा होता है कि एक पार्टनर की डेथ के बाद ये पार्टनरशिप ख़त्म हो जाएगी, तो वो वहाँ पे भी कंटिन्यूटी का इशू आता है। इसके बाद जो दूसरा इशू है वो बाज़ औक़ात ये होता है कि पार्टनरशिप भी एक प्रोप्राइटरशिप की तरह ही होती है।
यानी कि पार्टनर्स में डिस्प्यूट हुआ और साथ ही
नहीं नहीं नहीं, वो इस तरह होता है कि जैसे कोई मेल पर्सन है और उसके साथ वाइफ है, वो पार्टनर है, तो वो एक किस्म का प्रोप्राइटर ही है।
ठीक,
इस तरह फादर है और उसका सन है, सन छोटा है, वो भी वो पढ़ रहा है, वो भी एक किस्म की प्रोप्राइटरशिप ही है।
अभी ये जो आपने अनवार साहब पार्टनरशिप के हवाले से बताया, जिन पार्टनरशिप्स को आपने इक्वेट किया है कि ये असल में प्रोप्राइटरशिप्स ही हैं, ये तो फिर एक तरह से पेपर पार्टनरशिप्स हुई ना, रियल टर्म पार्टनरशिप्स तो ना हुई। ये तो एक अरेंजमेंट उन्होंने किया हुआ है कुछ कानूनी सहूलतें हासिल करने के लिए, तो इसलिए आप इसको प्रोप्राइटरशिप के तौर पे देखते हैं।
जी हाँ, अस, असल में होता ये है कि ये क्या इसलिए जाता है कि बाज़ औक़ात एक एक, एक कस्टमर है, उसका उसकी जो वाइफ है, जो उसने कोलैटरल देना है उसके वाइफ के नाम की है, तो नॉर्मली बैंक जो है वो बैंक के लिए ये रिस्की होता है कि किसी थर्ड पार्टी की सिक्योरिटी बैंक किसी लोन में रखे, तो इसलिए वो करते ये हैं कि अपनी वाइफ को साथ पार्टनर बना लेते हैं ताकि उसकी कोलैटरल जब देंगे तो वो कहेंगे कि जनाब ये पार्टनर की
हम्म। हम्म।
पार्टनर ने खुद अपनी
पार्टनरशिप।
हम्म।
कोलैटरल जमा कराई है।
जी जी जी, ये है उसकी रीज़न ये है।
ठीक हो गया, ठीक हो गया।
तो पार्टनरशिप में एक और जो चीज़ है वो है अनबैलेंस्ड पार्टनरशिप।
अच्छा,
अनबैलेंस्ड पार्टनरशिप जो है वो भी हमें पार्टनरशिप डीड से पता लगती है। उसमें होता ये है कि पार्टनर्स की इक्वल कंट्रीब्यूशन नहीं होती बिजनेस में। एक पार्टनर है उसकी कंट्रीब्यूशन है बिजनेस में, दूसरा पार्टनर जो है उसको मैनेज कर रहा है, और तीसरा पार्टनर इसलिए रखा गया है कि वो बैंक को कोलेटरल देगा और अगर कोई फाइनेंशियल सपोर्ट बैंक से लेनी है तो फिर ये कहा जाएगा कि पार्टनर्स में से ही एक आदमी जो है वो आपको कोलेटरल दे रहा है। तो ये बैंक के लिहाज से बड़ा रिस्की, बड़ी रिस्की जी।
कबाहत क्या है इसमें अनवार साहब, कबाहत क्या है?
इसमें एक बात यह है कि जब इक्वल इन्वेस्टमेंट नहीं होगी तो पार्टनरशिप जो है उसको के चलने में दुश्वारी होगी। एक हमारे पास प्रपोजल आई थी ब्रांच से, तो उस वक़्त मैं जो था वो अपना अप्रूवल और सैंक्शन के हायरार्की में था। तो जब हम वो बिज़नेस विज़िट करने गए तो हमने देखा कि एक बिज़नेस जो है वो बड़ा अच्छा चल रहा है, लेकिन उसमें इन्वेस्टमेंट एक बंदे की है और दूसरा आदमी जो है वो उसको मैनेज कर रहा है क्योंकि उसका एक्सपोजर था उस काम को करने का, और तीसरा बंदा जो था वो इसलिए रखा, पार्टनर रखा गया कि वो बैंक को कोलेटरल देगा क्योंकि बिज़नेस ग्रो कर रहा था तो उनको चाहिए थी फर्दर फंडिंग। तो चूँकि हम बैंक ये समझता है कि ये अनबैलेंस्ड पार्टनरशिप थी, तो बैंक ने उनसे भी ये बात कही कि ये बड़ी रिस्की पार्टनरशिप है जो आप कर रहे हैं। अगर आप में से वो बंदा जो इसको मैनेज कर रहा है, अगर वो बंदा आ, कोई मिसअप्रोप्रिएशन करे या बिज़नेस के फंड्स जो हैं वो उनको अलहदा कर ले, मिसयूज़ करे, तो फिर क्या होगा?
मिसयूज़ कर लें।
तो इसका वो सेटिस्फैक्ट्री जवाब नहीं दे सके। लेकिन चूँकि कोलेटरल की क्वालिटी बड़ी अच्छी थी और उनका ट्रैक रिकॉर्ड बड़ा अच्छा था हमारे पास, दो तीन साल से वो बिज़नेस कर रहे थे, तो हमने उनको पहले छोटा लोन दिया, not very sizable but small amount of funding हमने उनको की। तो हम खुद भी समझते थे कि ये रिस्की है इनको ज़्यादा बड़ा लोन देना, तो वो हमारी एक्सपेक्टेशन के मुताबिक ही हुआ। वो एक दो साल के अंदर, एक डेढ़ साल के अंदर वो पार्टनरशिप ख़त्म हो गई। तो इस तरह बैंक का लोन भी, भी नॉन परफॉर्मिंग हो गया। तो इससे मैं मैं एक जो एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको ये भी सबक मिलता है कि वो जब भी पार्टनरशिप करें इस तरह की पार्टनरशिप ना करें। और बैंक जब उनको एडवाइस देता है तो वो उसको अच्छे माइंडसेट के साथ एक्सेप्ट करें।
ठीक सर, आखिर में एक मेरे ख्याल से एंटिटी में कंपनीज रह गई हैं।
जी हाँ, कंपनी में मैं जैसे कि आप आपको मैं बताऊं कि जो सिंगल मेंबर कंपनी है वो तो बिल्कुल ही प्रोप्राइटरशिप की तरह ही है, उसमें तो एक ही आदमी होगा होता है और वही होता है। बाज़ औक़ात जो ओनरशिप होती है किसी भी कंपनी की वो फैमिली ओनरशिप ही होती है, वो भी उसी तरह ही प्रोप्राइटरशिप के सारे रिस्क उसमें भी इन्वॉल्व होते हैं। बाज़ औक़ात ये होता है कि जो पार्टनर जो अपना शेयर होल्डर्स होते हैं यानी जो इन्वेस्टर्स होते हैं उस कंपनी में, उनमें सिर्फ एक आदमी होता है जिसके पास ज़्यादा जिसकी ज़्यादा होल्डिंग होती है।
ज़्यादा शेयर्स जिसके पास होते हैं।
ये हमें पता लगता है फॉर्म ए से, फॉर्म ए से हमें पता लगता है। तो उसमें फिर ये होता है कि वो जब एक आदमी के पास होती है तो वो वन मैन रूल के जितने भी नुकसानात होते हैं वो उस कंपनी में आ जाते हैं। फिर ये होता है बाज़ औक़ात हमने ये देखा है कि जो कंपनीज़ होती हैं उनमें जो टॉप मैनेजमेंट होती है वो बड़ी इनअप्रोप्रिएट होती है। उनके जितने भी फंक्शंस होते हैं वहाँ पे कहीं पे कोई अनस्किल्ड बंदा बैठा हुआ है, कोई फाइनेंस का बंदा जो है वो ट्रेंड नहीं है, तो ये इस तरह की के रिस्क बीच में होती हैं जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज होती हैं।
ठीक हो गया। अच्छा सर, इस डिस्कशन को कंक्लूड करने के लिए, because आपने बहुत अच्छी बात कही कि अगर बैंक एडवाइस करे तो सोल प्रोप्राइटर है या कंपनी है या पार्टनरशिप है, उसको उस एडवाइस को ओन करना चाहिए और उसको इनकॉर्पोरेट करना चाहिए।
जी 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 हाँ।
सो एज अ कंक्लूजन आपने काफ़ी मिस्टेक्स भी आइडेंटिफाई कर दी, सोल प्रोप्राइटर के लिए भी अलग, पार्टनरशिप के लिए भी अलग और कंपनी के लिए भी अलग। So as an advice, piece of advice, हम इन मिस्टेक्स से किस तरह से बच सकते हैं?
देखिए, जहाँ तक बैंक्स का बैंक्स हैं वो तो मैंने आपको बताया कि स्टेट बैंक भी ये समझता है कि ये जो एंटरप्रेन्योर्स हैं या जो स्मॉल बिजनेस हैं ये अगर डेवलप होंगे तो ये मुल्क की एक किक स्टार्ट होगी इकोनॉमी।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये तो इसकी तो दो राय नहीं है, ये तो है। अब ये है कि अगर जो हमारा छोटा बिजनेस है वो अपने फंड्स को डाइवर्ट ना करे और अपने जिस पर्पस के लिए लोन लिया है उसी उसी पर्पस को देखते हुए यानी वही अपना बिजनेस करे जिस पर्पस के लिए लोन लिया गया है। और तीसरी चीज़ ये है कि जब इन्फ्लेशन हो, जब रेट बहुत ज़्यादा हो, तो उस वक़्त वो बैंक से जब लोन ले तो उतने पैसे यूटिलाइज़ करे जो जो उसकी इंतहाई शदीद ज़रूरत है, और जब उसके पास उसकी सेल प्रोसीड्स आएँ तो वो फ़ौरन उसको बैंक में जमा कराए ताकि उसको अब उसकी क्रेडिट लाइन की कास्ट कम पड़े।
ठीक हो गया।
और जो आखिरी बात है वो यही है कि बैंक के जो रूल्स हैं या टर्म्स हैं, जो कंडीशंस हैं, जो कवनेंट्स हैं, वो कस्टमर के लिए भी हैं और उन लोगों के लिए भी हैं जिनके डिपॉजिट्स हैं।
बिल्कुल ठीक हो गया sir. Thank you very much for joining us. Ladies and gentlemen, Anwar साहब ने बहुत ज़्यादा बेहतरीन तरीके से आपको ये समझाया है कि हर दफ़ा ये एक राय कायम कर लेना कि जी बैंक डिस्करेज करते हैं, लोन नहीं देते आपको, टर्म्स एंड कंडीशंस उनकी ट्रिकी हैं या बहुत मुश्किल हैं, इसमें इतनी भी ज़्यादा सच्चाई नहीं है। बिकॉज़ हमारे जो यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं या जो ग्रोइंग पार्टनरशिप फर्म्स हैं या जो कंपनीज़ हैं, उनके एंड से भी कुछ ऐसे मिस्टेक्स, कुछ ऐसे लूप होल्स उनके फाइनेंशियल सेक्शन में रह जाते हैं जिसकी वजह से उनका जो रिस्क है वो बढ़ जाता है या उनका जो डिफ़ॉल्ट रेट है वो बढ़ जाता है। ये जितनी भी पीस ऑफ एडवाइजेज इस एक पैनल डिस्कशन में डिस्कस हुई हैं, इनको अपने फाइनेंशियल्स में ज़रूर इनकॉर्पोरेट करें। I am pretty sure कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगी। Thanks for joining us.